तो आज मैं थर्मो डानेमिक्स का एक बहुत ही इंपोर्टेंट लिक्चर लेके आपके सामने आ गया हूँ रात के बज़े हैं बारा और मज़े आएंगे आप वीडियो शूट करने में मैं आ गया हूँ शिमला की कपकपाती ठंडी में इसलिए मैंने पहन रखा है नया जैकेट कैसा लग रहा है प्यारा आप सभी भी लग रहे हैं जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो प्यारे बच्चों आज बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है टाइप्स ओफ थर्मो डियनमिक्स प्रोसेषे thermodynamics में कौन-कौन से तरह के process होते हैं उनके अंदर क्या-क्या condition होती है उन process में work done, heat, internal energy कैसे निकालते हैं उन process में pressure, volume, temperature का क्या relation होता है ये आज की lecture में पढ़ना है एक लंबा lecture होने वाला है जिसमें हम आईजो thermal detail में, adiabatic detail में isochoric और isobaric process पढ़ेंगे ये चार basic process के उपर ITJ में बहुत सवाल आ रहे हैं देखो मैंने side में लिका है best numericals from previous year ITJ अपने इधर advance में आई हुए, mains में आई हुए जितने भी recent सवाल है सबको मैं discuss करूँगा मैं पूरी list बना के लाया हूँ questions की एक दो वीडियो से बच्चों ने complain किया कि मैं numerical part छोड़ने लगा हूँ तो आज देखो, best numericals लेकर आगया हूँ पर यार concept तो पढ़ना पड़ेगा तो प्यारे बच्चों मेरा नाम अलक पांडे हमारा और आपका प्यारा सा channel physics वाला तो start करने जा रहे हैं आज types of thermodynamic process और कहीं ना कहीं ये first law का ही आगे का एक lecture मान सकते हैं मतलब thermodynamic 05 जो की first law of thermodynamics था ये उसी का extended version है बहुत खुबसूरत lecture है यहां से बहुत सवाल आ रहे है तो प्यारे बच्चों सबसे पहले मैं start करने जा रहा हूँ आईजो थर्मल प्रोसेस से आईजो थर्मल प्रोसेस द्यान जे सुनना बच्चों आईजो का मतलब होगा सेम thermal का मतलब है temperature यानि ऐसा process जो constant temperature पे हो उसको हम बोलेंगे आईजो थर्मल प्रोसेस ऐसा process जिसमें temperature constant रहे उसको बोलेंगे आईजो थर्मल प्रोसेस ऐसा process जिसमें delta T की value 0 हो change in temperature की value 0 हो उसको बोलेंगे आईजो थर्मल प्रोसेस प्यारे बच्चों अगर ये process ideal gas के अंदर हो रहा अगर ये process ideal gas के अंदर हो रहा तो ideal gas में आपको याद हो जब temperature constant होता है तो boils sir का law लगता है और boils law हम से क्या कहता है boils law हम से कहता है pressure is inversely proportional to volume if temperature is constant यानि P into V is constant यानि P1 V1 is equals to P2 V2 तो ये सारी बाते true होंगी जब ideal gas में आप isothermal process को देखोगे दूसरी बहुत important बात बच्चों internal energy के साथ क्या होगा प्यारे बच्चों कोई भी process हो कोई भी isothermal adiabetic है ना हमको सिर्फ तुमसे प्यार है जी आप एकरार है कोई भी process हो उसमें internal energy के change का formula आप लगाओगे n cv delta t चाहे जो process हो n number of moles of ideal gas cv molar specific heat capacity at constant volume delta t changing temperature चाहे जो process हो delta u की value हमेशा ये रहेगी n cv delta t अभी ज़्यादा tension नहीं लेना है क्योंकि isothermal process है temperature constant है delta t 0 तो delta u की value 0 पर ये बाद true है सिर्फ और सिर्फ ideal gas के लिए जितने भी maximum सवाल आप देखोगे j में आए है maximum क्या जा 100% सवाल 100% सवाल ideal gas के उपर है तो temperature constant change in temperature 0 delta u 0 मतलब isothermal process यदि ideal gas में मिलता है तो change in internal energy will be 0 internal energy change नहीं हो सकती first law of thermodynamics लिखेंगे q is equals to w plus delta u ये है first law of thermodynamics इनमें हर term का मतलब क्लियर होना चाहिए q is heat given to the system w is work done by the system delta u is increase in internal energy किसी system को heat दोगे heat given to the system तो उस heat से वो work करेगा work done by the system और थोड़ी सी heat बचाके अपनी internal energy बढ़ा लेगा अब थोड़ी सी बचाएगा कि नहीं उसका मरजी तो हमने देखा यहां पे delta u पूरी तरह से 0 यानि isothermal process में जितनी भी heat दोगे सब की सब work में convert हो जाएगी जितनी भी heat दोगे सब की सब work में convert हो जाएगी जितनी भी heat दोगे heat given to the system पूरी system heat ले लेगा और उससे कर देगा work work done by the system आपने किसी system को heat दिया उसने heat से पूरा पूरा work कर दिया, complete heat work में change हो गया, जो कि आगे पढ़ोगे possible नहीं है वो एक अलग कहानी है second law of thermodynamics अभी हमें इसके बारे बात नहीं करना है first law कहता ऐसा होता है तो हम मानते हैं ऐसा होता होगा first law कह रहा है कि जब कभी ये होगा तब ये होगा, ये process रियल लाइक में possible नहीं है एक perfectly isothermal process एक perfectly isothermal process एक ideal process है एक imaginary process है बच्चों, एक thought process है, ये सब हो नहीं सकते ये imaginary है ideal है, बहुत सी conditions लगींगे तब होगे, तो reality में पूरी heat कभी work नहीं बनती पर अगर perfectly isothermal process कभी, यदी मिल सका, तो heat given to the system will be equal to work done by the system clear है condition क्या है perfectly isothermal process होने की एक perfectly isothermal process होने की condition प्यारे बच्चों है the process should be very very slow, the process should be very very slow, एक बहुत ही धीमा process अगर होगा तभी वो isothermal हो सकेगा तभी वो isothermal हो सकेगा मैं इस बात को explain करता हूँ आप इतनी बाटे पहले note कर लो आप इतनी बाटे पहले note कर लो हेहे, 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 कर लिया सारा जमना, सारा जमना, थर्मोडैनमिक्स का दिवाना तो रात के बारा बजे मेरे को सूज रही है मस्ती चलिए, मैं बता रहा हूँ ये कैसे होगा एक perfectly isothermal process कैसे होगा माल लो, यहां मेरे पास cylinder में एक gas है सार, आपके पास हर समय cylinder, gas, piston घर पे बनाते हो क्या है सार, हाई सार बोलो दाड़े वाले आदमी अच्छा, तो यहां इसमें अंदर हमारे पास एक ideal gas है हमेशा कितरा मेरे प्यारे बच्चों, माल लो, मैं इसको बाहर से heat supply करूँ क्या supply करूँ? heat supply करूँ, इसको बाहर से मैं heat supply करूँ तो इस heat से इसका temperature rise करना चाहिए इस body का temperature बढ़ना चाहिए तो मैं इसको इतनी धीमे-धीमे heat दूँ कि जो भी heat इसको मिले सुनो, ध्यान से, सुनो, दो तरह समझाओगा, दोन तरह से दोन तरह से, सुनो, सुनो, पहले ध्यान सुनो मैं यहाँ पर छोटे-छोटे weight रख दिया मैंने इसके उपर छोटे-छोटे weight रख दिया यह movable piston है ठीक है, अब मस्ती नहीं, सुन तो लो, हर समय नाचदाना है रुख जाओ, movable piston है आपने इसको धीमे से छोटी सी heat दी अब इस heat से इसके पास दो option थे एक, work कलने दूसरा, internal energy बढ़ा ले internal energy बढ़ने का मतलब temperature बढ़ा ले सुलो, आपने इतनी धीमे से heat दी कि जितनी भी heat दी उससे यह expand किया हीट को अंदर जाकर इतनी जज़़ा heat ही नहीं दी कि अंदर के molecules का temperature बढ़ए भाई इसके उपँर एक जिम्धारी इस gas के उपँर क्या जिम्मेधारी है? कि इसको ये load उपर उठाने है आपने इसको थोड़ी जए energy दी और energy दी अरे समझो भाई माल लो हम तुमसे अभी 100 push-up मरवा दें 100 crunches मरवा दें तुमसे खुब exercise करा दें और तुम्हें खाना दें क्या तुम्हारी body उसके बाद खाने को store करेगी नहीं तुम्हारी body उस खाने को उस काम को करने के लिए यूज करेगी कि भाई हमको और exercise करनी है तो इसके उपर भी एक बजन है तो इसको बहाद से जो energy दोगे उससे ये अपनी internal energy नहीं बढ़ाएगा आप इसको जो heat दोगे उससे ये और heat दोगे जितनी भी heat दोगे किस में change होगा work done में change होगा ये तभी हो सकता है जब ये process very very slow हो अगर आप बहुत डे सारी heat दे दोगे मालगर ये process fast हुआ fast में आपने क्या किया बहुत डे सारी heat दे दी जल्दी चे ले heat अब इतनी heat जैसे ही दोगे उस तेका ये work तो कर नहीं पाएगा तो कुछ heat कहां चली जाएगी internal energy बढ़ाने में clear है बात इसी को different तरह से देखते हैं उल्टे तरह से देखते हैं इसको इस तरह से भी देख सकते हैं w is equals to q कैस बात को हम इस तरह से भी imagine करते हैं work done by the system is equals to heat gained by the system work done by the system is equals to heat gained by the system ठीक है मान लो इस system को work करना है इसको उपड़ उठाना है तो इसने उपड़ उठाया सुनो या मजे लो पहले बात के बहुत बढ़ी आशिच कहानी है मान लो इसने work मैं क्या बोलना हूँ उल्टे दरह से एको work done by the system is equals to heat given to the system मान लो इसने इसको उपड़ उठाया उपड़ उठाने से expansion होगा expansion से यह अपनी अंदर की energy यूज किया होगा मान लेते हैं मान लेते अपनी अंदर की energy use करके इसने किसी तरह से weight को उपड़ उठाया तो अंदर की energy यानि इंटर्न energy को use करके weight को उपर उठाया, इसकी वज़े से इसका temperature fall करने वाला होगा, पर जैसे ही temperature fall करने वाला होगा, बाहर से थोड़ी सी heat आगे, heat आने से temperature बापस होई, फिर इसने थोड़ा सा उठाया, temperature fall करने वाला था, बाहर से थोड़ी सी heat आगे, फिर इसने थोड़ा सा उठाया, temperature थोड़ा सा fall करने वाला था, बाहर से heat आ गई, अगर ये process बहुत fast होगा, एक बार में उठा देगा, तो अंदर का temperature fall कर जाएगा, और बाहर से heat आने में time लग जाएगा, clear, दूसरी बच्चों condition क्या है, कि ये जो boundaries हैं, ये जो boundaries हैं, ये बच्चों perfectly conducting होनी चाहिए, perfectly conducting होनी चाहिए बच्चों, diathermic, क्या बोलते हैं इसको हम, diathermic, बहुत ही अच्छी conducting हो, conducting होने से क्या होगा पहले बच्चों, कि हम heat अंदर ले सकते हैं, बहुत easily heat अंदर आ सकती है, clear हो रही है बात, बात समझ में आ रही है, yes sir, clear है, clear है, बहुत बढ़ी है, समझ में आ गया, so एक perfectly isothermal process very slow होगा, और तब होगा जब boundaries हमारी perfectly conducting हो, perfectly conducting हो, जैसे ही temperature fall करें, बाहर से heat मिल जाए, यह न, expand करते हैं, clear है, आपने expand किया, work done by the system, कहां से किया, internal energy को यूज़ करके temperature fall रहता, तुरिंद बाहर से heat आई, वापस temperature is stable, फिर और expand किया, internal energy गिर रही थी, बाहर से heat आई, temperature is stable, खैर यह सब तो imaginative बाते थी, इनका हमें जही के exam में बहुत जादा इस्तमाल नहीं करना है, पर concept तो हमको बनाना है, और बनाना एक फल है, और फल की चिंता नहीं करनी चाहिए, करम करना चाहिए, रात के 12 बज़े ऐसी बाते होती है, clear है यह आतक बाते हैं, प्यार से, अच बहुत बढ़ी हैं, तो मैंने अभी तक आपको आइजो थर्मल प्रोसेस के अंदर यह बताया, कि आजो थर्मल प्रोसेस एक imaginary प्रोसेस है, सबसे पहले, सबसे इंपोर्टेट बार, आईजो थर्मल प्रोसेस है, रियल लाइफ में असब प्रोसेस है, इतना slow process हो ही नहीं सक यानि आईजो थर्मल के अंदर हमें एक चीज़ पता चली कि temperature होना चाहिए constant, delta T को लिखतेंगे 0, अगर हम लगा रहे है ideal gas के लिए, तो हम बोलेंगे P1 V1 is equals to P2 V2, और हम बोलेंगे यह तब होगा, जब प्रोसेस slow हो, कैसा slow हो, very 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 slow हो, और हम बोलेंगे कि walls कैसी हो, perfectly conducting परफेक्टली वर्ट उतने आप समझ लेना है तो दिल की feeling है, perfectly conducting हो, ताकि heat अंदर आपाए और प्रोसेस बहुत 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 slow हो, और हमने पढ़ा कि अगर ideal gas के लिए बात करेंगे, तो delta U की value होगी 0, और साथ में हम first law लगाएंगे, तो Q is equals to W, इतनी बातें पढ़ी, अ अगला बड़ा ही important जो topic है, work done in isothermal process, work done in isothermal process, तो heading लगा लो, heading लगा लो copy में, work done in isothermal process, work done in isothermal process, इतनी बातें clear हैं, अच्छा इसका PV diagram दिखा दूं क्या, PV curve, ये भी देख लो, PV curve, ऐसा बनेगा, क्या ऐसा क्या बना, P is inversely proportional to V, तो ये बन गया, Y is proportional to 1 by X का, P is inversely proportional to V, इस graph की slope भी बड़ी important होती हो, ये भी देख लो, slope of this graph, slope of PV curve, जितना बोल रहा हूं, उतना अच्छे से note कलो, इससे बाहर से कहीं जवाल नहीं मिलेगा, slope of PV, इतनी बाते हैं, temperature constant, delta T0, ideal gas, P1V1 is equals to P2V2, जिसका मतलब है, P is proportional to 1 by V, ये graph बना लिया, very slow, perfectly conducting हो, ताकि heat अराम से अंदर आ सके, अराम से बाहर जा सके, ideal glass में, delta U, 0, Q, W के equal, work done में निकालने जा रहा हूं, और PV curve की slope की बात करें, आइस की slope निकाले, तो बच्चे इस प्रोसेस के हम बोल सकते हैं, PV is equals to constant, PV is equals to constant, बोल सकते हैं कि नहीं, P1V1 is equals to P2V2, जड़ा इसको differentiate करो, partial differentiation, तो पहले P constant, volume का differentiation, फिर volume constant, P का differentiation, इधर constant का differentiation will be 0, clear, P constant DV, plus V constant DP, अच्छा, मैं एक काम करता है, इसको इसको देल ले जाता हूं, तो VDP is equals to minus PdV, लेख सकते हैं, VDP is equals to minus PdV, यहां से DP बटे DV की value निकालो, DP बटे DV की value, आएगी minus P by V, DP बटे DV की value minus P by V, अब बच्चों, DP बटे DV क्या है, यही तो slope है, सोच लो, समय दे रहा हूं, यही तो slope है, बच्चों, इस graph की slope क्या होगी, DY by DX, मतलब DP by DV, उसकी value है minus P by V, minus क्यों आ रहा है, क्योंकि दिख रहा है, negative slope है, ठीक है, जब graph ऐसे बनता है, तो positive slope, ऐसे बनता है, तो negative slope, तो देख रहो, इस तरह से slope आ रही है, जैसे यहाँ बे मैं इसकी slope निकालूं, तो देख रहा हूं, negative, तो slope of PV curve, P, Y axis, V, X axis, slope क्या होता है, DY by DX, यानि DP by DV, slope, किसमें निकाल रहा है, isothermal process, is equals to minus P by V, माल लो, यहाँ PV की different values है, समझो बात को, ऐसे नहीं छोड़ा मैं, माल लो, यहाँ V की value है, suppose कर लो, 8V0, यहाँ value है 4V0, ठीक है, यहाँ value है V0, ठीक है, P की value देख लो, तो यहाँ पे माल लो, P की value है, P0, यहाँ value है, माल लो, 2P0, यहां value है माल लो 8p0, ठीक है, अच्छा, अब माल लो हमसे कहा कि इस जगह पे graph की slope बताओ, एक point ये ले लो x, एक point ये लो y, एक point ये लो z, हमसे बोलता है x पे slope बताओ भाई साब, भाई साब graph की slope बताओ, कहां पे, x पे, कहां पे बताओ, x पे, यहां पे, तो dp by dv, slope बताओ नहीं कहां पे, x पे, is equal to minus p by v, तो x पे p कितना है, 8p0, v कितना है, v0, so minus 8p0 by v0, यह slope बाई की, अब p0 v0 की जो भी value है, आप पूट कर देना, मतलब slope change हो रही है, देखो, अगर मैं y पे पूछता यही, तो dp by dv at y, y पे, formula y, minus p by v, p कितना है, minus 2p0, v कितना है, 4v0, यह तो कितना हो जाएगा, minus p0 by 2v0, तो this slope will keep on, प्यारे बच्चों, this slope will keep on changing, clear है, clear है, अब work done की बात कर ले, slope समझ में आ गई है, minus p by v, negative आ रही है, और pressure और volume पे depend कर रही है, values मैंने ऐसी क्यों ली, क्योंकि p into v, constant होना चाहिए, यहाँ pv के product देखो, 8v0 into p0, 8pv0, यहाँ पे देखो, 2p0 into 4v0, 8p0, यहाँ पे देखो, 8p0 into v0, 8p0, v0, तो मैंने ऐसे लिया फा value, कि pv constant है, इतनी बाते clear, note कर ले, इसके बाहर से कुछ नहीं मिलने वाला isothermal process के अंदर, इसके बाद मैं work done का formula derive करने जा रहा हूँ, कहती बाद आपने note कर ली है, slope कैसे निकाला समझ में आया है, pv is equals to constant differentiate, pdv plus vdp, हो गया, मिटार दे, okay, आईने के सो टुकडे करके हमने देखे हैं, एक में भी तनहा थे, सो में भी अकेले हैं, आईने के सो टुकडे करके हमने देखे हैं, आईने के सो टुकडे करके हमने देखे हैं, एक में भी तनहा थे, सो में भी अकेले हैं, सो में भी अकेले हैं इसलिया लॉजिक है फिजिक्स है रा, मतलब, thermodynamics में होता है PDV integration यही पढ़ा है कि P delta V पढ़ लिया है P delta V तो तब लगाते हैं जब pressure constant हो P delta V तब लगाते हैं जब pressure constant यहाँ pressure constant नहीं तो work done का formula होगा integral PDV integral PDV work done का formula अब process कैसा है मेरा isothermal है यानि temperature constant है तो माल लेते हैं at constant temperature कोई ideal gas कोई ideal gas expand की है माल लेते है from volume V1 to volume V2 कर सकती है from volume V1 to volume V2 और बच्चों आपको पता है जब यह expand करेगा तो इसका pressure भी change होगा तो माल लेते हैं pressure P1 से P2 हुआ है ना माल लो volume बढ़ रहा तो pressure घटेगा आपने देखा न पी वी constant है तो अगर volume बढ़ेगा तो pressure घटेगा क्या चीज़ constant रहेगी temperature तो माल लेते हैं एक ideal gas है जिसके मेरे पास N moles है मुझे नहीं पता कितने ideal gas थी तो मैंने माल लिया N moles ideal gas थी एक ideal gas कितनी है N moles है जो कि expand की from volume V1 to V2 सवाल आ रहा है कैसे expand की heat कर दिया यह ideal gas को रखा उसके नीचे से आग जला दी आगी जला देंगे तो तपके expand कर जाएगा बहुत simple thermodynamics है है heat किया work ठीक है expand यानि expansion हुआ volume V1 से V2 था हमको work done का formula चाहिए प्यारे बच्चों पहले आप work done का formula चाहो तो यहाँ side में कहीं कॉप्चे में उपर लिख लो work done का final formula आएगा वो आएगा nRT log base e V2 by V1 ठीक है तो पहले तो आप चाहो तो formula कॉप्चे में कहीं दबा लो nRT log base e V2 by V1 आएगे देखे कैसे आएगा प्यारे बच्चों अगर यह ideal gas है अगर यह ideal gas है तो क्या हम यह समझ सकते हैं कि PV equal to nRT होगा अगर यह प्यारे बच्चों ideal gas है तो क्या PV equal to nRT होगा बिल्कुल होगा क्या P की जगे हम nRT by V लिख सकते हैं यह सब बहुत easy easy चीज़े हैं P की जगे nRT by V V1 से V2 ideal gas है तभी यह सब करना, V1 से V2, integration किसके terms में है, dv के terms में, n is a constant, number of moles तो भाई, change नहीं होगा, r is a constant, gas constant, and even t is a constant, क्योंकि यह isothermal process है, इसमें temperature constant रहेगा, तो अंदर integration बचेगा, dv बटे v का, v1 से v2 तक, प्यारे बच्चों यह हो जाएगा, n, r, t, dby, v का integration होता है, log v, तो यह हो जाएगा, log v, dx by x का integration होता है, log x, dx by x का, log x, कहां से कहां जाना है, v1 से v2 जाना है, जाना है, जाना है, चलती ही जाना है, तो log v2, minus log v1, लिख सकते हैं, finally it will become n, r, t, देखो, पहले v2 लिखा, फिर minus v1, log a minus log b, becomes log a upon b, कोई डाउट तो नहीं है, इसमें, र, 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 हैतना सान, सच चीज, log a upon b, ध्यान रहे, यह work done by the gas निकला है, छोटी जी बात है, यह work done by the gas है, अगर कोई बोले work done on the gas, तो यहाँ negative लगाना पड़ेगा, this is work done by the gas, छोड़ दो, जब भी positive y work done, तो by the gas, negative y तो on the gas, positive तो by, negative तो on, work done जब भी कैसा है, positive तो by the gas, ठीक है, आच्छा, यह formula है, n, r, t, log e, v2 by, v1, इस formula को मैं और भी बहुत different तरह से लिख सकता हूँ और लिखूँगा, पहले आप इतना note करें, note कर लिया, समझ में आया, क्या किया, integral p, d, v, अगेरा किया, फिर मैंने बोला कि भाईया, ideal gas है, तो p, v is equal to, भाईया, n, r, t, लगा दिया, और भाईया, अपने बोल दिया, कि प की जगे, n, r, t, by, v, लिख लो, फिर अबने का n, r, t, constant बहार ले लो, d, v, by, v, v1, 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 v2 और integration वागेरा करती है, log v2 minus log v1, log a minus v, log a by log v, तो work done का ये formula, अब सुनो, इस formula को और कित्की तरह से आप imagine कर सकते हो, ये आपकी छंता है, देख, आपने कहा कि work done का formula है, n, r, t, log base e, v2 by v1, मैं कहता हूँ, इसको pressure के terms में लिखो, तो क्या हम लिख सकते है, n, r, t, log e, p1 by p2, by volume और pressure, inversely proportional चल रहे थे, क्या हम ये लिख रहे थे, p1 v1 is equals to p2 v2, यानि p1 upon p2, v2 upon v1 के एक को लोगा, प्यारे बच्चों, ऐसे भी लिख सकते हैं, तो आप volume के terms में ही याद रखो, और ये याद रखो की isothermal process में, volume और pressure inversely proportional है, तो काम बन जाएगा, volume के terms में बनाया, फिर inversely proportional की कहानी खेल दी, अब सुनो, मान लो exam में temperature नहीं दिया, number of moles भी नहीं दिये, very important thing I am telling you, जड़ा ध्यान से देखो, क्या p1 v1 equal होगा NRT के, और क्या p2 v2 भी equal होगा NRT के, यानि इस formula में आप NRT की जगह p1 v1 और p2 v2 भी put कर सकते हो, अब आपकी मर्जी है, clear है, मैं बस बता दिया, कई बार number of moles और temperature नहीं दिया होगा, तब आप लिख सकते हो, p1 v1 log e v2 by, बहुत तरीके बन जाएंगे या अरब तो, या p2 v2 log e v2 by v1, concept समझो, और अगर इस पे लगा दें तो NRT की जगह, पी 1 v1 log e p1 by p2, याद नहीं करो, concept समझो, p2 v2 log e p1 by p2, मैंने नहीं याद किया, मुझे सिर्फ ये expression याद है, सच्छी बता रहा हूं, God promise, NRT log e v2 by v1, फिर मुझे पता है कि volume और pressure inversely proportional है, तो मैंने v2 by v1 को लिखा, p1 by v2, फिर मुझे पता है कि, NRT, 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 PV के equal होता है, और यहाँ पे दोनों PV बराबर है, p1 v1, p2 v2, तो चाहे NRT की जगे p1 v1 लिखो, चाहे NRT जगे p2 v2, जो exam में दिया हो, जो असान लग रहा हूं, ये सारे formulae use करने है, ideal gas के work done के लिए, क्या इतनी बात आपको clear है, exam में थोड़ी जी trick आप से खेल देगा, ideal gas का work done की जगे heat पूछेगा, तो, isothermal process में, q is equals to w होता है, आपने देखा भी, क्योंकि q is equals to w plus delta u, delta u zero हो गया, ideal gas के लिए temperature constant, तो अगर आप से heat पूछ ले तो भी यही formula, work पूछ ले तो भी यही formula, isothermal process में इस से बाहर से कुछ नहीं मिलेगा, clear है, 100% work done के formula, nrt log e v2 by v1, volume is inversely proportionate to pressure, nrt की जगा pv, p1 v1 या p2 v2, slope होती है, minus p by v, इतने से ज़्यादा कुछ नहीं मिलना, अगर आप भी मैंने बना के दिखाया, चले बच्चों अब लेते हैं, अगला process, जो की बहुत important process है, adiabatic process, adiabatic process, adiabatic process, प्यारे बच्चों, adiabatic process ऐसा process है, जिसमें heat exchange 0 हो, जिसमें q की value 0 हो, q बोल लो, delta q बोल लो, दोनों के meaning same है, system अपनी surrounding से कोई heat exchange ना करे, ऐसे process को हम बोलते है, adiabatic process, ये फिर से, एक ideal condition, एक imaginary, एक thought process है, और ऐसा होने के लिए, process should be very, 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 fast, बहुत ही fast process होना चाहिए, तभी heat exchange, 0 हो पाएगा, प्यारे बच्चों, अगर q की value 0 हो गई, तो हम बोलेंगे, q is equals to w plus delta u, q की value 0 होते ही, w is equals to minus delta u, इस बात की अपने आप में एक meaning भी है, meaning आपको समझाते हैं, जरा मुझे बताओ, अभी सब समझाएंगे सारी कानी, delta u की value होती है, हमेशा n, c, v, delta t, प्यारे बच्चों, हमेशा, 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 delta u की value होती है, n, c, v, delta t, हमेशा, यह कहानी कह रही है, कि work done by the, work done by the system is equals to minus, यानि decrease हो रहा है, internal energy, minus change in internal energy, negative लगा है, मतलब internal energy, decrease कर रही होगी, negative, बहुत सिंपल सी कहानी, आप बाहर से heat दे नी रही हो, आप system से कहो work करो, कहां से करेगा, अपनी internal energy को decrease करके, यही तो बता रहा है, हमने आपको खाना दिया है, आप से बोला exercise करो, तो आप exercise किस energy से करोगी, अपनी internal energy को निकाल के, so work done by the system, is on the expense of decreasing its internal energy, decreasing its internal energy, यसे माल लोग थरमस है मेरे पास, ठीक है, थरमस क्या होती है, थरमस की जो बॉल होती है, इसकी एक दूसरी condition देख लो, दूसरी condition है, perfectly insulating wall, perfectly insulating wall, adiabatic wall BCU कहते हैं, insulating wall क्यों, भाई heat ना निकल पाए, conducting wall होगी, तो heat तो zoom, zoom निकल जाएगी, अंदर भी आ जाएगी, समझो बात को, अगर wall मेरे प्यारे बच्चों, conducting हो गई, तो heat बाहर भी चली जाएगी, अंदर भी आ जाएगी, नहीं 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 नहीं, wall should be perfectly insulating, heat ना बाहर जा सके ना अंदर, अब मैं बोलना, जैसे अपने पास एक thermos flask है, thermos flask के अंदर, चाई गरम रहती है, अब मालनों उसमें, चाई और गरम करना है, thermos flask में चाई क्यों गरम रहती है, ना heat बाहर जाएगी ना अंदर, insulating होता है ना पूरा, insulating भी होता है, उसमें radiation भी रोकी जाती है, उसमें convection भी रोका जाता है, बहुत process लगाते हैं, मालनों में thermos flask को ऐसे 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 हिलाऊ, तो उसके अंदर की चाई और गरम हो जाएगी, reason, आपने क्या किया उसके उपर, work done on the system, work done on the system, अब ये work done on the system, बाहर तो निकल नहीं पाया heat के form में, आपने चाई पर work किया, work done on the system, प्यारे बच्चों, work done on the system, by the system नहीं, on the system, आपने चाई के उपर work किया, मतलब ये value negative होगी, यानि delta u की value आएगी, देखो ये लिखा हुआ था, सुनो ध्यान से पहले, आपने work done on the system किया, यानि work done की value मानलो कुछ minus x, तो यानि delta u की value कुछ plus में आएगी, मतलब delta u positive, मतलब energy increase करेगी, मतलब temperature increase करेगा, मतलब चाहे गरम हो चाहेगी, छोटी सी बात थी, सोचने वाला thought process, thought thought process, नहीं समान भाएगा, सुनो यानि work done on the system, कैसा होता है, negative, तो मैंने उसको minus x लिया, delta u positive, internal energy increase, दूसरा process है bursting of tyre, bursting of tyre, खड़ लेते हैं ना, खड़ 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 बम्, ऐसे बस्ता, तो bursting of tyre में क्या होता है, एक तो बहुत quick process है, very very fast, very very fast क्यों बोला, थाकि heat को भागने का, या अंदर आने का, मौका ही ना मिले, ठीक है, heat exchange का समय ही ना हो, अब बिना समझा है, मजा नहीं आता है, मुझको जल्दी बाग के सवाल कराऊं, मजा नहीं उसमें, very fast is the, heat should not get enough time to escape or to come in, टायर फटा भाग्ट से ऐसे, अब heat के पास समय ही नहीं है, उस region में जाने का, या उस region से बाहर आने का, टायर फटा ब्रू, टायर फटा तो air क्या करेगी वहां की, एक्सपैंड, air क्या करेगी, एक्सपैंड, work is done by the system, work is done by the system, positive x, delta u की value negative y, यानि intel and energy decrease की, यानि temperature decrease करेगा, ऐसा होता भी है, जब टायर बस्टिंग होती है, तो अगल बगल cooling होती है, जब अब मैं बताऊंगा ही, यह आया नहीं कभी, टायर बस्ट होती है, तो अगल बगल क्या होती है, cooling, अब टायर बस्टिंग कैसा process है, very quick process है, quick process से क्या हुआ, टायर फटा, टायर फटा को क्या हुआ, expand हुई, gas, टायर के नदर जो gas थी, वो expand की, work is done, by the system, या by the gas, expansion का मतलब होता है, 6, अरे हाया ना, यास देखो, यह प्लस एक्स डिए, यानी delta U decrease, मतलब delta U negative, यानी internal energy decrease, यानी temperature decrease, इसलिए इट कॉल्स, अब वो फटा, अब वो cooling हो रही है, अगल बगल से heat अंदर आना चाहती है, पर नहीं आपाई, क्योंकि प्रोसेस बहुत फास्ट है, अगर दीमे दीमे फटा, थोड़ी ची कूलिंग होई, बाहर से heat आई temperature बराबर, थोड़ी और cooling होई, बाहर से heat आई temperature बराबर, थोड़ी और cooling होई, अब यह आईजो थर्मल प्रोसेस होता है, तब cooling नहीं होती, अगर प्रोसेस बहुत बहुत स्लो होग रहा, फटा थोड़ा सा, थोड़ा दटायर फटा, थोड़ी ची ग्यास एक्स्पैंड की cooling होई, बाहर से heat आई, वापस temperature बराबर, फिर फटा, थोड़ा और, थोड़ी cooling होई, बाहर से heat आई temperature, तो अगर बहुत स्लो हो रहा होता प्रोसेस, तो आई जो थर्मल, बहुत कुएक है, इसलिए, इडियाबैटिक, चलो, इतनी छोटी-छोटी बातें आपको समझ में आ गई, यह सब कहानिया थी, यह तो बस कहानिया है, है ना, अच्छा, और क्या important कहानि, इसमें मुझका आपको बतानी है, heat exchange 0 हो गया, q 0 हो गया, w minus delta u के equal हो गया, delta u के value, ncv delta t, एक important चीज़ और समझो, slope बता दो इंगी क्या, एक relation बताता हूँ, एक relation है, p और v का, जैसे isothermal में हमने पढ़ा, p, temperature जब constant हो, तो pv की value constant, adiabatic में बच्चों, हमारे पास एक नई equation है, poisons equation बोलते हैं, poisons equation बोलते हैं, poisons equation बोलते हैं, उसका derivation आपके syllabus में नहीं है, कई केताबों में दिया है, पर कभी भी कहीं पूछा नहीं गया, आपको एक relation समझना है, अगर process adiabatic है, अगर ideal gas है, अगर process adiabatic है, और अगर ideal gas है, तो प्यारे बच्चों, pv की पार गामा constant होगा, यानि p1 v1 की पार गामा इक्वल होगा, p2 v2 की पार गामा के हैं, p1 v1 की पार गामा इक्वल होगा, p2 v2 की पार गामा के हैं, और गामा क्या है, प्यारे बच्चों, गामा हम बोलते है, ratio of molar specific heat capacity at constant pressure to constant volume, गामा होता है, cp बटे cv, यह, ठीक है, ratio of molar specific heat capacity at constant pressure to constant volume, cp by cv, अगर मैं degree of freedom के terms में बता हूँ, तो यह 1 plus 2 by f आता है, अगर आपको degree of freedom समझना है, तो thermodynamics 0, 2 देखना पड़ेगा, गामा होता है, 1 plus 2 by f, गामा बच्चों, nature of gas पे depend करता है, किस पे depend करता है, nature of gas पे, अभी आगे पढ़ाता हूँ, इतना नोट कर लो, गामा डिपेंड्स अपान, nature of gas, इतना नोट कर ले, नोट कर लिया, मैं आ जाओं, अगे, मैटार दुम सको, ओके, ये जो महबत है, ये उनका है काम, थर्मों का बस, जलेते हो नाम, मर जाए, चलो, तो गामा इस 1 plus 2 by f, गामा डिपेंड्स अपान, nature of gas, बचो, f को बोलते हैं, degree of freedom, देखना है तो, thermodynamics 0, 2, f की value मैं बता दूं, 3, 5, 6, 3 होगा, mono atomic gases के लिए, जो single atom में हो, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, बस कर रहे, जो single atom में हो, 5 होगा, dia atomic gases, के लिए, dia atomic gases, जैसे hydrogen, जैसे oxygen, जैसे nitrogen, जिसमें 2 atom हो, 6 होगा, poly atomic gases के लिए, 6 जल्दी मिलता नहीं है, फिर भी, poly atomic gases के लिए, जैसे sulfur dioxide, जैसे nitrogen dioxide, जैसे sulfur dioxide, जैसे methane, CH4, 2 से ज्यादर atom, तो degree of freedom की value, डिपेंड करती है, nature of gas पे, mono atomic, 3, diatomic, 5, triatomic, 6, और gamma is 1 plus 2 by f, तो एक हमारे पास, poisons relation मिलता है, adiabatic process का, isothermal में, PV is equals to constant, adiabatic में, PV की power, gamma is equals to constant, यहां से कई relation और बनते हैं, PV की power, gamma is equals to constant, अगर मैं इस equation को, temperature, और volume के terms में लिखना चाहूं, तो आपको पता है, कि यह ideal gas की बात हो रही है, तो हम बोल सकते हैं, PV is equals to nRT, यहां से P की value होगी, nRT by V, यानि P की जगे लिख सकते हैं, nRT by V, V की power, gamma is equals to constant, n number of moles constant, r gas constant, यानि यह दोरों चीज़े constant, तो T, V की power, gamma और एक यह, minus 1, is equals to, क्या बोल सकते हैं, constant, तो यह हो गई, poison's equation, in terms of, temperature and volume, क्या किया, मैंने P की जगे लिखा, nRT by V, उठा के यहां रख दिया, मैंने बोला, n constant, r constant, और T को रखा रहा, V की power, gamma minus 1, is equals to constant, clear है, बहुत चोटी सी बात, किसी ने कहा, इसी को आप, pressure or temperature के terms में लिखो, pressure or temperature के terms में, pressure or temperature, यानि, क्या हटाना है हमको, हमें volume हटाना है, ठीक है, तो PV is equals to nRT, यहां से volume हटाना है, तो P, V की power gamma, तो V की चखे, nRT by P की power gamma, is equals to constant, लिख सकता हूँ इसे, मैंने कहा, एक PV के terms में होगिया, एक TV के terms में होगिया, एक PT के terms में निकालो, तो मैंने कहा, यहां से volume हटाना देते हैं, तो V की चखे, nRT by P की power gamma, अब देखो, n की power gamma, अपने आप में एक constant होगा, क्योंकि gamma एक तो constant है, for a given guess, R constant, R की power gamma भी constant, तो मैं इन सब constant को उधर ले गया, तो बचा P, और यह P की power gamma, यानि P की power 1 minus gamma, P की power gamma is constant, सही लिखा है मैंने 100%, अब लो, एक यह तरीका होगा, मैं आपको बता रहा हूँ क्या करना है, आपको याद रखना है, PV की power gamma is equals to constant, आपको याद रखना है, PV की power gamma is equals to constant, इसके बाद मान लो, आपसे कहता है कि भाईया, volume और temperature में बताओ, तो आप समझगे pressure को हटाना है, ideal gas equation use करो, P की जगे nR T by V रखो, nR T by V, n constant, r constant, उदाजाएक एक नया constant, T, V की power gamma minus, आपको कोई कहता है pressure temperature, तो यहाँ से volume बटाना है, volume की जगे nR T by P, की power gamma, n की power gamma एक constant, r की power gamma constant होजाएक एक constant, P की power 1 और P की power gamma, P की power 1 minus gamma, T की power gamma, तो यह तीनों relation आप कहलो, या एक relation मान लो, ऐसे तो एक ही relation यार, उसी से दोनों बने हैं, यह हम use करते हैं, adiabatic process में, कहां use करते हैं बच्चों, adiabatic process में, adiabatic process में, पढ़ ली हैं जरा उसको एक बढ़ दिखते हैं, adiabatic process, तो adiabatic process में क्या क्या कंडिशन हैं, पहली heat change 0 हो, delta q 0 हो, process should be very very fast, अगर धीमा होगा, तो heat अंदर आ जाएगी, या बाहर चली जाएगी, समय मिल जाएगा, process should take place in insulating boundaries, by insulating walls हो, अगर conducting होगी, तो heat बाहर चली जाएगी, या अंदर आ जाएगी, फिर और क्या हमने पढ़ा, हमने पढ़ा कि, w is equals to minus delta u, using first law of thermodynamics, q is equals to w plus delta u, q की value 0 हुई, w is equals to minus delta u, फिर बच्चों हमने पढ़ा, कि इसमें, एक नई equation true है, poisons equation, pv की par gamma is equals to constant, मतलब p1 v1 की par gamma, is equals to p2 v2 की par gamma, और हमने पढ़ा, यह जो gamma है, वो है 1 plus 2 by f, f degree of freedom, और हमने यह भी पढ़ लिया, की जो यह f की value है, वो होती है, 3, 5, 6, monoatomic, diatomic, triatomic gas के लिए, इतनी बाते हमने clear कि, और फिर देखा, इसको हम change भी कर सकते हैं, using pv is equals to nrt, इतनी बाते हम करें कर लें, अब बच्चों हमको बात करनी पढ़ेगी, work done, in, adia, batik, process की, और एक बच्ची है हमारी बात, slope, of, adiabatic curve, तो आपने, isothermal की slope देखी थी, minus pv, ज़रा adiabatic की slope देखते हैं, तो मैं adiabatic graph बना दू, pv, बच्चों, adiabatic graph आपका कुछ, ऐसा गिरेगा, isothermal से तेज गिरता है, isothermal से तेज गिरता है, adiabatic graph, isothermal से तेज गिरता है, इसकी slope, isothermal से ज़्यादा होती है, बहुत ही steep होती है, बहुत ही fast slope होती है, बहुत ही fast, isothermal से ज़्यादा, isothermal से गामा गुना ज़्यादा, क्यासे आए देखते हैं, प्यारे बच्चों, मैं लिख सकता हूँ, PV की पार गामा is equals to constant K, इसको मैं partial differentiate करूँगा, तो P को constant माना, इसको differentiate किया, गामा V की पार गामा माइनस वन, प्लस, इसको constant माना, और P को differentiate किया, DP, constant का differentiation 0, किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मैंने बोला, pressure रो constant V की पार गामा का differentiation, गामा V की पार गामा माइनस वन, गामा गामा गामा, और V की पार गामा को ले लिया constant, और P का definition DP, is equals to constant का 0, थोई दिर और सुन लो, यहां से V की पार गामा इंटो DP, is equals to minus, यह पूरा इदर गया, P, गामा V की पार, गामा माइनस वन, और यहां पे एक टर्म मिस हो रहा है, वो है DV, देखो, इसको जब differentiate करेंगे, P को constant माना, V की पार गामा का differentiation, गामा, V की पार गामा माइनस वन, और लगेगा DV, partial differentiation कर लेना, तो पहले इसको पूरा differentiate किया, फिर DV लिखा, प्लस, V की पार गामा को constant, P का differentiation DP, constant का differentiation 0, मैं कह रहा है, इसको इसी तरफ रखो, V की पार गामा DP, इसको इस तरफ, माइनस P, गामा, V की पार गामा, माइनस वन, DV, अब बच्चों, यहां से, DP, अपॉन, DV, यही तो slope होगी, DP बाई DV, DV by DX की वैलू हो जाएगी, माइनस, P, गामा, V की पार गामा, माइनस 1, DV तhtरब आ गया, यहां से गया, V की पार गामा, V की पार गामा, V की पार गामा, गामा, cancel हो जाएगा, उपफर बचाएगा, V की पार माइनस 1, उसको नीचे ले आएंगे, सो हमें मिलेगा dp by dv is equals to minus gamma p by v ध्यान से देखो यही मिलेगा, tension मतलो v की पार gamma, v की पार gamma cancel यह बचे का v की पार gamma और v की पार minus 1 है ना, इसको लिख सकते हो v की पार gamma into v की पार minus 1, v की पार gamma gamma cancel, v की पार minus 1 को नीचे, so slope of adiabatic curve is minus gamma p by v और isothermal की सिर्फ p by v थी, मतलब adiabatic की given pressure और given volume पे slope, isothermal से gamma गुना जादा होगी gamma गुना जादा होगी, slope किसकी बड़ी होगी, adiabatic की अगर isothermal का graph ऐसा है, तो adiabatic का ऐसा होगा उससे जादा steep, उससे जादा तेजी से गिरता हुआ graph, adiabatic का होगा अगर दो ग्राफ देख रहे हैं, हलका सा गिरा है, बहुत तेज गिर रहा है तो adiabatic वो होगा जो बहुत तेज से गिर रहा है जिसकी slope बहुत साथ है बच्चों, इसकी slope बहुत साथ है, इसकी slope कम है ये देखो, slope angle, slope होता है angle, इसका angle देखो बहुत कम है इसका angle बहुत जादा बढ़ गया देखो यह कम हो गया यह बढ़ गया angle यह angle यह angle छोटा clear है तो हम बोल सकते हैं कि slope of adiabatic dp by dv of adia is equals to gamma times of dp by dv of iso किसकी slope जादा है adia की किसे आईजो से कितने गुना गामा गुना क्या यह नीचे का expression दिख रहा नहीं तो मैं आऊँगा camera के पीछे इसको करूँगा नीचे और वापस zoom बरे zoom बरे zoom zoom बरे zoom चलो हो गया note हो गया बहुत बढ़ी है कहां मिलेगा आपको इतना प्यारा camera man जो आके आपके वीडियो के screen को भी उपनीचे करी हो गया clear तो adiabatic की slope आईजो थर्मल से जादा होती है और कितनी होती है minus gamma p by v clear प्यारा सवाल दूँ आपको चलो पहले इसको नोट कल लो फिए बहुत प्यारा सवाल देता हूँ आज में उपर तुरुडू आसमा नीचे टडड़ं आज में आगे टड़ं जमाना है पीछे इनको कोई भाईया relativity पढ़ाओ आज में उपर आसमा नीचे है भाई चलो मैं बहुत important बात बताने जा रहा हूँ गावा के बारे में जड़ा ध्यान सुनू यह तो समझ में आगे ना कि adiabatic की slope आईजो थर्मल से ज्यादा है इस पर तो सवाल कर लोगे ना एकदमी गधे क्या एकदम गधे को नहीं हूँ पूछा कौन सा adiabatic कौन सा इसो थर्मल कौन सा इसो थर्मल इन दोनों में से किसमें जादा तेज गिरावट हो रही है टू वाले में तो definitely टू इसमें से कौन सा बन जाएगा एडिया वन क्या बन जाएगा आईजो क्लियर है बन की स्लोप बहुत कम है यार देखो न अराम से गिर रहा है तूचिं गिर रहा है जिसमें ज्यादा स्टीप स्लोप दिखे वो adiabatic ठीक है इस तरह से बन के आएगा अपन हीट इंजन पढ़ेंगे जब अपन हीट इंजन पढ़ेंगे चलो अब यह भी मैं एक इंपोर्टेंट आपको कहानी सना देता हूं दोजार दो आईटीजी का सवाल इस पर बेस्ट है गामा इस इक्वल्स टू बाइफ जरन गामा की value निकालते हैं गामा फर मोनाटोमिक, गामा फर डाइटोमिक, गामा फर पॉल्स प्रीर के लिए हैं तीन जो सिंगलएटम वाले होते हैं तो वन प्लस तू भाइट्री monatomically 1 plus 2 by 3 2 5 by 3 that is 1.67 यानि helium neon वगेरा क्या gamma diatomically 1 plus 2 by diatomically F की value 5 diatomically F की value 5 तो 5 plus 2 7 by 5 so 1.4 यानि hydrogen oxygen nitrogen इन सब के लिए 1.4 polyatomic के लिए F की value 6 2 by 6 that is 1 by 3 1 plus 1 by 3 यानि 4 by 3 that is 1.33 for CH4 for NO2 for SO2 etc खास बात यह है कि जैसे जैसे atomicity बढ़ रही है वैसे वैसे gamma की value गिर रही है monoatomic single atom वाले gases का gamma सबसे बढ़ा है और poly का सबसे छोटा है तो आपको याद रखना चाहिए gamma for mono is greater than gamma for dia is greater than gamma for poly better होगा आपको values भी याद रहे हैं बहुत अच्छी बात होगी अगर आपको values याद रहे हैं values है 1.67, 1.4, 1.33 clear? 1.67, 1.4, 1.33 याप बुलोगा इसका use क्या है use है adiabetic की slope adiabetic की slope nature of gas पे depend कर रही जिस gas का gamma ज़ादा होगा उसकी slope जादा होगी जिस gas का gamma जदा होगा उसकी slope जदा होगी ले लेते हैं J.2002 का एक सवाल जो मैं लेके आया हूँ फर्रे में पर्ले से हम देते हैं paper, paper में आते हैं प्यारे number, क्या है सवाल, हमसे बोला हमारे पस एक p v curve है, 2002 में आया था, लिखूं क्या यह है, 2002 की तो कोई कदर ही नहीं सर, इतना पीछे आया था, इतना पीछू सर सवाल आया, है चिचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच एक first एक two हमसे बोल रहा है 1 and 2 दोनो एडिआबैटिक प्रोसेस हैं तो पूछा है 1 and 2 किसको करिसऽपॉंड करेंगे option दे है 1 और 2 दोनों क्या है एडिआबैटिक, पूछा किसको करिसपॉंड न करेंगे हिलियम, oxygen oxygen, helium helium agent oxygen, nitrogen चलिए सोच के बताईए बच्चों आपको देख रहा है 2 की स्लोप 1 से जादा है जिसकी स्लोप ज्यादा होती हो तेजी से शार्पली गिरता है तो 2 की स्लोप 1 से ज्यादा है क्लियर हो गया, slope of two, slope of one, अब बोल दो कि तुम two, adiabatic है one, isothermal नहीं चलेगा, adiabatic की slope, isothermal जाद होती ही पर दोनों की दोनों adiabatic है, अच्छा, यानि दोनों adiabatic है, यानि slope depend करेगी अब किस पर, गामा पर, यानि दोनों का गामा अलग-अलग होगा, यानि दोनों अलग-अलग nature की gas होगे, तो option C और D तो वैसी कड़ गया, monotomic, monotomic नहीं हो सकते, diatomic, diatomic नहीं हो सकते, अब two की slope one से जादा है, यानि गामा two का one से जादा है, monotomic, diatomic, diatomic, monotomic, आपको decision लेना है, गामा किसका जादा होता है, monotomic का, यानि two वाला definitely monotomic है, औग one वाला, diatomic, कह सकते हैं, two की slope जादा है, slope किस की जादा होती है, monotomic, यानि two वाला monotomic है, 2nd नमबर पे monotomic, यानि 2nd नमबर पे helium, 1st नमबर पे oxygen, यह नहीं हो सकता, यानि 1st पे helium दे रहा है, 2nd की slope जादा है, 2nd क्या होना चाहिए, इतनी बाते हमें करनी थी, adiabatic process में slope भी हो गया, बाते हो गई, slow process, perfectly insulating, q की value 0, है न, gamma फिर depend करती है, slope, pv की power gamma constant, बहुत सी बाते हो गई आप से, बहुत सी, एक और सवाल ले ले, चलिए अब यहां तक आ गए है, तो j e का एक और सवाल ले ले लेते हैं, based on adiabatic process, ठीक है, एक असान से सवाल लेते हैं, सवाल है, 2010 का, i t j e, 2010, i t j e, इतना note कर लिए हैं न, सब note करते रहो, सब data, data है, data, data, किसका तु बीठा, बच्चों, इसमें हम अगली चीज पढ़ने हैं, work done in adiabatic process, इतना note कर लो, तब सवाल कराएं, work done in adiabatic process, उसके पहले एक निमेर करा दू में, इसके बाद जो दो process हैं, बहुत असान है, आइजोपोरिक, आइजोबारिक, उसमें कुछ हैं नहीं, यही दो process में इन थे, देखो, question है, 2010 का, क्या बोल ले हैं हमसे, सर, 2010 देखे, थोड़ा से interest आ जाता है, क्या बोल ले हैं, a diatomic ideal gas, एक, diatomic ideal gas, is compressed, adiabatically, to 1 by 32 of its initial volume. If initial temperature of gas is T initial in Kelvin, and final temperature is double दुखा है, a into T initial the value of a is a की value हम से पूछी है, 4 option मैं आपको दे दूँ, the value of a is a, b, c, d, 1, 2, 3, 4. पॉस करके एक बार खुद से ट्राइ कल लें, पॉस करेंगे वीडियो को, ट्राइ करेंगे कोशन को, इंक पिलाएंगे मारकर को, सवाल बनाएंगे एक्जाम में, हो गया, बहुत बढ़ी आया, किते लोग ने कर दिया, correct option is, a1, नहीं, it is c3, नहीं, it is d4, yes, किते लोग का d आया, मेरा, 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 आईए देखे कैसे होता है, तो हमसे बोला है, एक idle gas को compress किया है, 1 by 32 of its initial volume, माल लेते हैं initial volume उसका V है, तो final volume हो गया, V बटे 32, यह तो बोला है, if initial temperature of gas is T initial, initial temperature, T initial, final temperature is 80 initial, पुछा है, what is the value of A, तो कहीं न कहीं, volume और temperature को relate करना है, भाई साब, है न, यह initial condition है, यह final, कहीं न कहीं, volume और temperature का relation चाहिए होगा, किसके लिए, adiabatic process के लिए, तो आपको याद हो, adiabatic के लिए, PV की par gamma is equals to constant, मुझे तो यही याद है, आपको हो सकता हो, सब याद हो गया, मुझे तो नहीं होता, मैं कमजोर बच्चा, गरीब मैं, PV की par gamma minus 1, नहीं हो, मुझे को, तो PV is equals to nRT लगाएंगे, P की जगे आप लिख सकते हो, nRT by V, समझो याद देखो, nRT by V into V की par gamma is equals to constant, क्योंकि यह ऐसा, क्योंकि मुझे पता है, volume temperature का relation चाहिए, तो मैं pressure को हटा रहा हूँ, n constant, r constant, उधर गया, T V की par gamma minus 1 is constant, तो यह expression हमें यूज करना है, T V की par, इससे सवाल बन जाएगा, T V की par gamma minus 1 is equals to constant, ठीक है, इससे बन जाएगा, PV की par gamma समझो बन सकता था, pressure को, nRT by V लिखा, n constant, r constant, T V की par gamma, अब आप लगा दो, T1 V1 की par gamma minus 1, is equals to T2 V2 की par gamma minus 1, T1 है अपना T initial क्यारा सा, V1 है V, की par gamma minus 1, T2 है A T initial, और V2 है V बटे 32 की par gamma minus 1, T initial T initial cancel, V की par gamma minus 1, V की par gamma minus 1 cancel, तो यहां से A is equals to 32 इदर जाएगा, 32 की par gamma minus 1, बलो सही V की par gamma minus 1 cancel, 32 की par gamma minus 1, अब बाद आती ही gamma की value, कौन सी gas है, diatomic, gamma की value क्या होती है बच्चों, 1 plus 2 by F, diatomic के लिए F की value, 5, monatomic के लिए 3, diatomic के लिए 5, पहड़ी के लिए 6, 5 रखोगे, 1 plus 2 by 5, 5 दो, 7 बटे 5, यही आएगी, 7 बटे 5, 7 बटे 5, कुछ बड़ कर रहा हूँ, 1 plus 2 by 5, 7 बटे 5, कुछ तो हुआ है, कुछ हो के आए, अच्छा चलो करते हैं, तो नहीं सही है, तो A is equals to, रात का समा, जूमे चंद्रमा, 7 by 5, gamma की value, minus 1, 7 minus 5 will be 2, 2 बटे 5, so A is equals to, 32 की par, 7 minus 5, 2 बटे 5, 32 को लिख सकते हैं, 2 की par 5, so A is equals to, 2 की par 5, into 2 by 5, से 5 cancel, 2 की par 2 is 4, option D is correct, clear है, calculation है यार इसके बाद, ठीक है ना, 32 को लिख दिया, 2 की par 5, 5 5 cancel, 2 की par 2, that is 4, clear है, तो यह सवाल हम से पूछा था, 2010 में, मिटार दे, तो अब हमें पढ़ना है, work done in adiabatic process, work done in adiabatic process, work done in adiabatic process, चलिए, heading लगाएंगे, work done in adiabatic process, work done in adiabatic process, तो बच्चों जो इसका final answer आने वाला है, work done by the system, मैं बार बार निकालता हूँ, मैं बार बार work done by the system, तो इसका final answer आएगा, nr, t2 minus t1, upon 1 minus gamma, nr, t2 minus t1, upon 1 minus gamma, यह आना चाहिए, आएए देखते, तो अपने पास कोई ideal gas है, मेरे पास ideal gas के n moles है, वो ideal gas, अपना temperature, change कर रही है, from t1 to t2, यह कहलो, वो expand कर रही है, v1 से v2, volume के terms में भी formula बन जाएगा, क्या बोला मैं, volume के terms में भी formula बन जाएगा, volume के terms में बन जाएगा, p2 v2 minus p1 v1 upon 1 minus gamma, volume टेंस में भी बन सकता है, टेंपरेचर चेंज होगा, volume change होगा, मालो सब change होगा, कुछ हुआ कहानी ऐसा, कि कोई adiabatic process हुआ भी या, कोई adiabatic process हुआ, heat 0 है, ठीक है, उसमें आपकि gas expand की, contract की कुछ हुआ है, तो मालो उसका pressure p1, volume v1, temperature t1 से change होगे, pressure p2, volume v2, temperature t2, हम नहीं पता, expand हुआ, contract हुआ, कुछ हुआ, ठीक है, ठीक है भाई, ऐसा हुआ है, हम जो बोला, work done कितना है, तो work done का formula आप लगा होगे, फिर से integration, pdv, अब इसको निकालने के दो तरीके हैं मेरे पास, एक तो सीधा सीधा integration का तरीका है, ज़रा उसको देख लो, work is equals to pdv, अब p मुझे हटाना पड़ेगा, तो मैं use करूँगा, ideal gas equation, ideal gas equation तो यहाँ भी valid है, pv is equals to nrt, p की चेक nrt by v, लगा सकते हैं क्या, फिर की चेक nrt by v लगा सकते हैं, nrt by v लगा सकते हैं, into dv, कुछ फाइदा होगा, temperature constant है क्या, ना, कुछ constant है, तो इसको हटाते हैं, क्या मैं, यहाँ पर, adiabatic process में बोल सकता हूँ, pv की power gamma, is equals to constant, adiabatic process है, तो हम बोल सकते हैं, pv की power gamma is equals to constant, इसको use करते हैं, w is equals to integration, p की जगा, k upon v की power gamma, कई लोग को नीन आने लगी, इतना लंबा lecture, जिन लोग को नीन आ रही है, उनको अब मैं कवीता सुनाऊंगा, मचली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओगे, डर जाएगी, बाहर निकालोगे, मार जाएगी, खुछ हो गया, चलो वापस हाओ, तो, w is equals to integral p dv, और p की जगा लिख सकते हैं, k upon v की power gamma, ये clear है न, idiomatic process, k ऐसे ये constant माल लिया, यहाँ से मैं k को बाहर ले लूँ, constant को, v की power minus gamma का integration होगा, v की power minus gamma plus 1, upon minus gamma plus 1, v1 से v2, इसको मैं बाहर ले लेता हूँ, तो k upon 1 minus gamma, इसको बाहर लिया, अंदर बच रहा है मेरे पास, v2 की power minus gamma plus 1, पहले v2 रखा, minus v की जगे v1 रखा, v1 की power minus gamma plus 1, आ तो जाएगा ही सरंथ में, आप कर रहे हो तो भरोसा है, अब इस k को मैं बड़े ही, खुबसूरती से अंदर भेजूंगा, यहाँ था clear है integral pdv, pv is equal to energy नहीं लगाया, मैंने बुला pv की power gamma is equal to constant, और p की जगे लिखा, k upon v की power gamma, फिर k बाहर आ गया, integral v की power minus gamma dv, इसको integrate किया, v की power minus gamma plus 1 upon minus gamma plus 1, v1 से v2, है ना, अच्छा, फिर मैंने का, v2 की power minus gamma plus 1 minus v2 की, अच्छा, अब मैं क्या कह रहा हूँ, कि इस k को मैं बहुत beautifully अंदर भेजने वाला हूँ, एक बाद बताओ, p1 v1 की power gamma is equals to p2 v2 की power gamma, both will equal to k, भाई, pv की power gamma constantly तो, तो उनों को k माल लिया, सुनो, जब k को यहां अंदर भेजूँगा, इस वाले में, तो मैं लिखूँगा p2 v2 की power gamma, और k को इस term से अंदर जाके multiply करूँगा, तब लिखूँगा p1 v1 की power gamma, w is equals to k अंदर गया, के पहले वाले में k को अंदर ले जाके लिख रहा हूँ, p2 v2 की power gamma, साथ में लिखा है, v2 की power minus gamma plus 1, दूसरे वाले को जब k में अंदर ले गया, तो मैं k की चेके लिखूँगा, p1 v1 की power gamma, साथ में लिखा है, v1 की power minus gamma plus 1, बस सॉल वो चुका है, v2 की power gamma, v2 की power minus gamma, cancel, v1 की power gamma, v1 की power minus gamma, cancel, बचेगा, p2 v2 की power 1, minus p1 v1 की power 1, so finally you are left with, 1 upon 1 minus gamma, यहां क्या बचेगा, v2 की power gamma, v2 power minus gamma, cancel, p2, और v2, minus, यहां बचेगा, p1, और यहां, v1 की power gamma, minus gamma cancel, v1, यही तो लाना था, एक शेगा, p2 v2 minus p1 v1, upon 1 minus gamma, work done by the gas, p2 v2 minus p1 v1, upon 1 minus gamma, तो लेक्चर हो चुका है, काफी लंबा, राज के बच्चुके होंगे एक, और चल रहा है लेक्चर, मस्ती में, को इटेंशन ने, clear है, बढ़िया से clear है, आच्छ, क्या क्या किया समझ में आया, मैंने work done pdv, pv की power gamma is equals to constant, तो मैंने p की जगह, k upon v की power gamma, क्यों p को क्यों हटाया, क्योंकि integration v के terms पर करना है, कहां से कहां volume, v1 से v2, k बाहर आ गया, constant v की power minus gamma, गामा की integration, यह, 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 फिर मैंने कहा, k को अंदर भीचते हैं, बग ध्यान रपना, एक बार k की जगह लिखा, जब इसके लिए भीजातो, लिखा मैंने k को, p2 v2 की power gamma, और जब इससे multiply किया, लिखा, p1 v2, लिख सकते हैं की नहीं, क्योंकि के दोनों के एक फोल है, दिवाक लगाया है, थोड़ा सा इनोंने, ऐसा हो गया, clear है, clear है, आच्छा, so work done का formula आया, p2 v2 minus p1 v1 upon, 1 minus gamma, अब इससे उपर वाला कैसे बनेगा, बहुत असान है, यहां तक तो आ गे हैं ना, अपने पास, p2 v2 minus p1 v1 upon, 1 minus gamma, बच्छो, p2 v2 का क्या लिख सकते हो, n r t2 minus n r t1, लिख सकते हो, भाई, number of moles और gas constant तो नहीं बदलेगा न, तो pv की जगे n r, यहां pv जगे n r t2, n r t1, यहां से n r common, t2 minus t1, 1 minus gamma, यह वाला ज़्यादा फेमस एक्स्प्रेशन है, n r t2 minus t1 upon, डिपेंड करता है, एक्जाम में क्या दिया है, है ना, फेमस एमस क्या होता है, सब सोच है, clear है, clear है, इस बात को मैं एक दूसरी तरह से भी derive कर सकता हूँ, और क्योंकि यह lecture लंबा हो चुका है, तो आप उस दूसरी तरह से derive करना जरूरी है, अब तो वैसे भी lecture लंबा है, तो आप उसको छोड़ना क्यों है, रात का समा जूने चंद्रमा, clear है यहां तक, P2 भी जगे, NR T2, P1 भी जगे, NR T1, NR बाहर हुआ, T2 माइनस T1, चलिए, दूसरी तरह से मैं इसको derive करता हूँ, इसी बात को, work done in adiabatic, process, इसी को derive करने का एक दूसरा method, क्या derive करना है मुझको finally, NR T2 माइनस T1, अपॉन बाहर गामा, या P2 V2, माइनस P1 V1, अपॉन बाहर गामा, यह, जी हां, यह मुझको derive करना है, अगर यह adiabatic process है बच्चों, तो Q की value 0 होगी, Q is equals to W plus delta U, हम लिखते हैं, अगर Q की value 0 है, तो W is equals to minus delta U होगा, clear, delta U की value बच्चों, process पे depend नहीं करती, delta U की value किसी भी process के लिए होती है, N, C, V, delta T, किसी भी process के लिए होती है, N, C, V, delta T, किसी भी process के लिए, delta U, चाहे एडियाबैटिक, आईजो थर्मल, आईजो बालिक, आईजो कोरिक कोई process, अब सुझों, यह जो C, V होता है, प्यारे बच्चों, इसके दो relation है, एक C, P, minus C, V, is equals to R, पहला relation, एक C, P, upon C, V, is equals to gamma, दो relation होते हैं, उपर वाले को बोलते हैं, मेर्स relation, नीचे वाला अपना ही, गामा का value, C, P, by C, इसका भी derivation कराने का, लेक्चर भागी है, अच्छा, अब मैं बोलता हूँ, कि यहाँ से आप C, V की value निकालो, in terms of R and gamma, in terms of R and gamma, क्या C, P, को हम gamma, C, V, लिख सकते हैं, यहाँ पर, C, P की जगे, gamma, C, V, तो C, P की जगे, gamma, C, V, minus C, V, is equals to R, यहाँ C, P की जगे, gamma, C, V, minus, इसमें, gamma, C, V, minus C, यहाँ से, C, V, common, gamma, minus 1, into R, यहाँ से, C, V, की value, R, upon gamma, minus 1, दिखाई परड़ा है, यहाँ से, C, V, की value, R, upon gamma, minus 1, दिखाई परड़ा है, छोटू सा लिखा है, मैंने, R, upon gamma, minus 1, C, V, की यह value, उठाके, यहाँ रब दो, N, R, upon gamma, minus 1, delta T, क्या है, change in temperature, final temperature, minus initial temperature, यह आया, change in internal energy, work done, इसका negative है, work done, इसका negative है, इसका negative लगाऊगे, तो नीचे, पलट दो, N, R, upon 1, minus, gamma, minus 2, खुला सही, इसका negative, इसमें negative लगाऊगे, तो नीचे minus लगा दिया, तो यह minus, E, plus, एक तरीका यह भी है, shortcut, derive करने का, यह किताबों में जल्दी देता नहीं है, आप ऐसे भी समझ सकते हैं, आना आपको दोनों चीज़ चाहिए, आपको feel समझ में आना चाहिए, कि सब चीज़ गुमाफिरा की एकी जगे आ रही है, कि internal energy का formula, सब में सेम है, एडियाबैटिक में बच्चों इतनी ही बाते हो सकती थी, मैंने सारी बातें आपसे कर दी, इससे ज़्यादा एडियाबैटिक में कुछ नहीं मिलने वाला, सवाल करते हैं, एडियाबैटिक का ही, J 2011 में आया हुआ, IIT JEE 2011, सवाल पूचा है, 5.6 liter of helium, gas at STP, यानि यह इसका एक मोल नहीं है, एक मोल किस पे होता है, 22.4 liters पे, 22.4 liters एक मोल होता है, at STP, 1 mol of ideal gas, एक मोल होता है, अडियाबैटिक क्ली, चॉप्रेस्ट टो, 0.7 liters, अडियाबैटिक क्ली, इनिशियल टेम्प्रेचर, टूबी, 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 T1, टूबी, टूबी, T1, टूबी, टूबी, वर्क, दन, इनिशियल, इज, इज, ऑप्शन दिया है, 9 बटे, 8 आर, T1, ऑप्शन बी, 3 बटे, 2 आर, T1, अप्शन सी, 15 बटे, 8 आर, T1, अप्शन बी, 9 बटे, 2 आर, T1, सोच समझ के करना है, बहुत ही, बहुत ही, खूपसूरत सवाल है, बहुत प्यारा, मैं इसकी बहुत तारीफ करूँगा, इसको जरूर एक बार पास करके, आप 5-10 मिनिट, अच्छे ते इसको ट्राइ करेंगे, तो इसको आप बढ़ियां से ट्राइ करेंगे, चलिए, कर लिया, मैं करता हूँ, तो 5.6 लिजटर योफ हीलियम गयास एट, सब्सक्राइब लिज़न बटे, एक बात तो साफ है, कि अगर मैं वर्क डेन ऐसे निकालू, एनार अपॉन, क्या, 1-गामा, T2-T1, तो मुझे T2 को भी, T1 की टम्स में निकालना पड़ेगा, ये बात तो clear है, T2 को भी, T1 की टम्स में, क्योंकि सारे आंसर T1 की टम्स में, आच्छा, तो कुछ तो हमें हिंट दे रहा है, कि वॉल्यूम 5.6 से 0.7, तो V1, V2 दिया है, T1, T2 का relation, एडियाबैटिक, निकाल सकते हैं न, अभी हमने पड़ा था, V, सॉरी, T, V की पार गामा, T, V की पार गामा माइनस वन, constant होता है, कहां से आया वही, PV की पार गामा से, P को हटाया, temperature यह आया था, अब, इसको यूज करके हम बोल सकते हैं, T1, V1 की पार गामा माइनस वन, is equal to T2, V2 की पार गामा माइनस वन, T2 को T1 के टम्स में, लिखने की कोशिश कर रहा हूं, तो T1, बचों, V1 कितना है, 5.6, गामा माइनस वन, T2 हमें नहीं पता, V2 है, 0.7, गामा माइनस वन, यहां से T2 is equal to T1 into 5.6 upon 0.7 की पार गामा माइनस वन, यह यह हटा, 7, 8 is a 56, कैसी गयस हैं हमारे पास, हिलियम, बचों, हिलियम एक, मोना अटामिक गैस है, तो गामा की वैलू, 1 प्लस 2 बाई F, मोना अटामिक लिए F की वैलू 3, 1 प्लस 2 बाई 3, यानि 5 बाई 3, तो गामा 5 बाई 3, मैनस 1, 5 बाई 3, मैनस 1, तो 5 मैनस 3 is 2, 2 बाई 3, so it is 2 बाई 3, 8 को आप लिख सकते हो, 2 की पावर 3, तो T1, 8 की जगे, 2 की पावर 3, इंटो 2 बाई 3, सही, 8 को 2 की पावर 3, 3, 3 कैंसर, 2 स्क्वेर 4, यानि T2 is 4 T1, यह हमें चाहिए था, क्योंकि T2 T1 की यूनिट हमें सेम करनी थी, खतम कहां नहीं हो गया, W is equals to N, N कहा है, नमबर ओफ मोल्स, नमबर ओफ मोल्स कहीं नहीं बता रहा है, 5.6 लिटर ओफ हिलियम गास at STP, इस इस रिवलियम नमबर ओफ मोल्स देखो, यहां पे छुपा के बताया, 1 मोल ओफ एनी गास at STP, ओक्यूपाइस 22.4 लिटर, अगर एक मोल होता, तो 22.4 लिटर ओक्यूपाइ करता, यह एक मोल नहीं उससे कम है, 22.4 लिटर मिलके बनाता है एक मोल, सबने पढ़ लगा होगा यह तो, आइलिल गास के लिए, तो बचो 5.6 लिटर कितने मोल बनाएगा, 1 upon 22.4 into 5.6, this will come out to be 1 by 4, तो नमबर ओफ मोल कितने हैं, एक बटे चार, 22.4 से एक बनता है, 11.2 से आधा बनेगा, 11.2 से आधा मोल बनेगा, 11.2 कभी आधा करो, 5.6 से 1 by 4, तो नमबर ओफ मोल से 1 by 4, R की वैलू R, T2 is 4 T1 minus T1, upon 1 minus γामा is 5 by 3, 1 by 4 into R into 3 T1, this will be 3 minus 5, 3 minus 5, 3 minus 5, that is minus 2, और उपर आजागा 3, so it will be 3 3 is a 9 by 8, minus 9 by 8 R T1, मैं मैनस नहीं दिया है, तो आप ए पर ही मारोगे यह एक उप्शन है, वो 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 वरक दन on the system पूछ रहा हूंग, हमने वरक दन by the system, अगर वरक दन by the system पूछ था तो यह होता, on the system कुछ specified नहीं है, तो हम on the system मान के उसको प्मार देते हैं, ठीक है, clear है, बढ़िया सवालता वैसे, ठीक है, आच्छ, तो ये बच्चों एडियावैटिक प्रोसेस की सारी बाते हो गई, तो isothermal की बाते हुई, फिर एडियावैटिक की बाते हुई, अब बच्चों बात कर लेते हैं, दो छोटे छोटे नन्ने मुनने, प्यारे प्यारे प्रोसेस, डेट इस, isobaric and isocoric, आइजो बारिक ऐसा प्रोसेस जो कॉंस्टेंट प्रेशर पर हो रहा हूँ कोई खास बात है नहीं है वर्क डर्न का फार्मला पी डीवी के इंटिग्रेशन से मानलो वीवन से वीटू तक जाना है कॉंस्टेंट प्रेशर है तो प्रेशर को बाहर निकाल सकते हैं डीवी का इंटिग्रेशन हो जाएगा वी वीवन से वीटू सो वर्क डर्न का सीधा-सीधा फार्मला आप लिख सकते हो पी वीटू माइनस वीवन या पी डेल्टा वी इंटिग्रेट करने की कोई जरूवत न इतनी बात है इसा ग्राफ देखोंके पी वी ग्राफ ऐसा इसो बारिक प्रेशर कॉंस्ट्ट यह बनेगा है शाय को आइल्टिजिए को अपिर बात करते हैं आ ऐजो को देशर क्रोसेस की ने कि senior ौ सूद्सट्ट डी वी की वैलू 0 हो गई, वॉल्यूम चेंज ही नहीं हो रहा, तो वर्क डन 0, clear? तो जब भी वॉल्यूम कॉंस्टेंट होगा, तो वर्क डन 0 आएगा, भाई, डेल्टा वी की वैलू कितनी हो जाएगा, 0, अब Q is equals to W plus डेल्टा यू में, W तो 0 हो गया, की की वैलू, आइसोखोरिक, कॉंस्टेंट, वॉल्यूम, कॉंस्टेंट, वॉल्यूम, वर्क डन 0 आएगा, यहां वर्क डन आएगा, P V2 माइनस V1, P डेल्टा वी, clear है, ग्राब देखोगे, इसमें प्रेशर कॉंस्टेंट, इसमें वॉल्यूम कॉंस्टेंट, clear एकदम अच्छे से, ब कौन सा आइसोगर, कॉंसा अइडियाबैटिक, कॉंसा आइसोथर्मल, पी फीूम, चार प्रोसफ में बनाओंगा, अगर छारो अलग है, बोल दिया है, चारो अलग है, तो बता वाला से कॉंसा फर्स वाला, second वाला, third वाला, fourth वाला, physics वाला तो first वाला कौन सा होगा? Pressure constant है, isobaric Second वाले में volume constant है, isochoric Third वाले में, अब third और fourth में confusion है एक होगा adiabatic के कुका isothermol Fort की slope जादा है, तो 4 अ रिदा बात्वा थर्ड की स्लोप कम है तो बन जाएगा आईजो तर्मा ठीक है दोनों के दोनों एडियावाटिक भी हो सकते थे अलग अलग गैसे के बट वह लगखा है चारो अलग अलग प्रॉसें क्लियर हो गया अब सारी बातों को वीडियो पॉस करके एक बार अपने नोट्स को रिवाइस करें हम करने जा रहे हैं इसके प्रिवियस एयर के जेई में आए हुए अच्छे सवाल चलिये सबसे पहले मैं ले लेता हूँ इसकाल 2017 Advance में आया एक बहुत खूबसूरत सवाल 2017 Advance का बहुत खूबसूरत सवाल जो अब नया pattern आया है जेई में Advance में एक बहुत ही प्यारा pattern आया है match the column में जब तीन column आ जाए 2017 IIT 2017 Advance तीन कॉलंब के में, दो तीन कॉलंबुन में वह था की so कॉलंब बन कॉलंब टू इक कॉलंब बन, कॉलंब टू, कॉलंब ठीक है Okay तो हमसे कह रहा है कि कॉलंबन में हम work done on system बताएंगे आपो corresponding column 2 और column 3 को match करना है, धी में-धी में समझ में आ जाएगा 1st, 2nd 3rd, 4th तो बोला है work done in the process 1, 2, 2 is 1 upon gamma minus 1 P2 V2 minus P1 V1 ध्यान देना, formula change हो गया 1 minus gamma नहीं है, gamma minus 1 क्योंकि work done on the system बोला है, हम by the system के formula लेते हैं वो पहले से बोला है, बहुत जाएगा tension नहीं, सवाल बहुत हलबा है इससे कोई फरक मनने वाला इस सवाल में नहीं है बहुत हलबा सवाल है, work done in 1, 2, 2 minus P V2 plus P V1, work done in 1, 2, 2 is 0, work done in 1, 2, 2 is minus N, R, T, log E V2 by V1, दोकि इसमें भी minus लग गया क्योंकि work done on the system की बात करें खेर चार फोसे समको बोले हैं, पहला बोला है आईजो थर्मल दूसरा बोला है आईजो कोरिक तीसरा बोला है आईजो बारिक चौथा बोलेगा definitely adiabatic ठीक है? और इनकी कुछ numbering भी कर रखी है तो J में इनकी numbering कैसे की थी इन्होंने ऐसे की थी इन्होंने डेश 1, 2, 3, 4 और इनकी numbering ऐसे की थी 1, 2, 3, 4 लास्ट वाले कॉलम में इन्होंने कुछ graph बना के हमको दिये P, 4 graph बना है pressure versus volume का एक graph यह है 1, say 2 Q, दूसरा graph है pressure volume का है वो भी 1, say 2 तीसरा graph भी pressure volume का बनाया है 1, say 2 ठीक है थोड़ा गिरता हुआ graph है और चौता graph भी pressure और volume का बनाया है ऐसे कहा है इन तीनों column को match करो अभी तक दो column match होते थे आज कहा है तीनों column को match करो first के लिए कौन सा process सही हो कौन सा graph सही second के लिए बहुत असान है वैसे अभी जितना पढ़ा है पहले आप match करा लो फिर मैं बताओ सवाल क्या था सवाल इसी के अंदर से पहले आप match करा हो कि first के लिए कौन सा सही इसके लिए कौन सा सही second के लिए इसमें से कौन से सही इसके लिए कौन सा सही कौन सा process है उसका कौन सा graph होगा pause करके एक बार पहले आप ये कर लो फिर मैं बताओ सवाल क्या थे तीन सवाल पूछे थे इसके अंदर से करें पहला वाला सब समझ गया एडियाबैटिक प्रोसेस है तो first वाला match करेगा fourth से so first will match with fourth और एडियाबैटिक का graph बताओ ये नहीं हो सकता ये हो सकता है ये भी हो सकता है ये तो नहीं हो सकता अब इन दोनों में से ये वाला आप समझ रहे हो किसका होगा एडियाबैटिक ये किसका है आईजो थर्मल भाई एक एडियाबैटिक का आईजो थर्मल तो आईजो थर्मल का curve कम होगा एडियाबैटिक का बहुत तेज होगा तो definitely q तो first fourth q एक तो ये हो गया first fourth q अच्छा second की बात करें minus p v2 plus p v1 कौन सा प्रोसेस है यहाँ से फर्मला इंटिगरल पी यहाँ लगाओगे जब प्रेशर कॉंस्टेंट हो definitely यहाँ प्रेशर कॉंस्टेंट मतलब आइजो बार्यक मतलब second मैचे जब थर्ड प्रेशर कॉंस्टेंट तब ये फर्मला बनाना है बच्छा वर्क दन का प्रेशर कॉम्मनों की बाएर दीखे रहा है? अब यह रहा है प्रेशर कॉस्टन थर्ड वर्कडन 0, वर्कडन जीरो आने का मतलब वर्कडन का फाम्म्मला था है? इंटेग्रल पी-डीवी work done 0 आया मतलब change in volume 0 हो गया यह 0 हो गया हो यानि volume constant रहा होगा अभी सब पढ़ाया यार यानि isochoric by volume constant होगा change in volume 0 work done 0 यानि isochoric यानि third matches with second constant volume volume constant यह देखो volume constant last वाला यह minus nRT यह समझ रहा हो isothermal में derive के nRT log e2 तो यह isothermal है isothermal यह रहा तो यानि fourth matches with first अब isothermal का graph यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता है इन दोनों में से एक adiabatic का isothermal adiabatic जिसकी slope जादा isothermal जिसकी slope का तो यह तो match the column हो गया अब सवाल क्या क्या पूछा था उन्होंने कहा था इसमें से कौन सा इसमें से कौन सा combination इसमें से कौन सा मैं सवाल पर देता हूं पूछा है which of the following option correctly represent in thermodynamic process represents a thermodynamic process that is used which of the following options correctly represents a thermodynamic process that is used as a correction in determination of speed of sound speed of sound का correction के लिए कौन सा प्रोसेस तो मैं बताता हूं कि speed of sound पहले Newton ने निकाली थी Newton ने बोला था कि speed of sound निकालते वक्त हम मानते हैं कि sound isothermally travel कर रहा है air में उसके बाद उनके एक junior थे लापलास उन्होंने लापलास ने correct किया और बोला कि sound adiabatically travel करता है तो speed of sound का जो correction था वो ये था कि adiabatically travel करता है तो overall पूछ रहा है इसमें से adiabatic कौन सा है तो adiabatic कौन सा है यह हो गया answer दूसरा सवाल पूछ रहा है कि इसमें से किस combination के लिए which of the falling four combination will give this result q नहीं this result delta u is equals to q minus p delta v इन चार में से कौन सा combination यह result देगा सोच के बोलो इन चार में से कौन सा combination यह result देगा सोच लिया देखो असल में हम लिख सकते है q is equals to w plus delta u यहां से delta u का formula बन जाएगा q minus w और w की जगे लिखा है p delta v यह लिख सकते हो first loss है q is equals to w plus delta u लिखा हूँ q minus w और w की जगे लिखा है p delta v p delta v बच्चों कब लिख सकते है इस process में पूच जाता कि चार में से सही match कौन सा है मतलब यह question पूचा रसीदा कि कौन सा combination सही है तो यह सारे सवाल हम से पूचे थे 2017 advance में एक सवाल बच्चों मैं और कराना चाहूँगा कहां गया मेरा paper समय हो चला है 1 घंटा 32 minutes तो this will be one of the longest lecture of physics वाला channel एक सवाल और है मैं कराय भी न रहनी सकता 2013 advance का तो IT 2013 advance में IT JEE 2013 advance में हम से पूचते हैं वो कि यह ग्राफ है बेले तो ग्राफ देखो और extra question तो मैं इसके कराही नहीं पाया यह graph है और यह कुछ processes है यह straight line नहीं है कर वे हाँ ठीक है कुछ processes है this is G this is F this is E this is H this is V0 this is P0 this is 32P0 rest given नहीं है मुला यह सारी कहानी है 1 mole of mono atomic ideal gas process प्रोसेस जो involved है इसमें जो process involved है वो है G से E G G G से H F से H F से G हो गया के सारे E से F रह गया नहीं और एक है E से F तो जितने प्रोसेस involved है या तो वो purely adiabatic है या तो purely isothermal है या तो purely iso baric है या तो purely isocoric है इन्होंने का जितने भी process यहाँ पे हो रहे है जितने भी process कोई भी एक process या तो वो purely adiabatic, purely isothermal, purely isocoric, purely isometric ठीक इतनी बाते कहकर उन्होंने हमको match the column दिया है एक हमें दी है list 1 और एक दी है list 2 list 2 में हमको दिये है work done list 2 में हमें दिये है work done और list 1 में हमको दिये है process तो पहला process है P G से E, दूसरा है G से H, तीसरा है F से H, चौथा है F से G और इस तरह हमको work done दिये है कुछ पहला है 160 P0, V0, log base 36, P0, V0 24, P0, V0 31, P0, V0 match कराना है तो pause करके इसको try करें बहतरीन सवाल है इसको समझें pause करें और खुद से try करें फिर मैं इसको solve करता हूँ previous year के question जरूर लगाया करिए बढ़ियो और पूरे दिल से लगाया करिए तो रात का समा जुमे चंद्रबा चलिए आखरी सवाल है एनेरजी को वापस लाते हैं भूरू था बाई तो शुरू करने जा रहा हूँ मैं ध्यान रहे बोचा है सारे process बोला है सारे process या तो purely adiabatic, purely isothermal, purely iso-colic, purely iso-baric होँगे अच्छा decision लेते हैं प्यारे बच्चों इन दोनों में से एक को adiabatic होना ही पड़ेगा दोनों गिर रहे हैं यह जारत जाई से गिर रहा है तो यह हो जाएगा adiabatic यह हो जाएगा isothermal धीमे-धीमे गिर रहा है ठीक है अच्छा प्रोसेस ge की बात करें ge आपको दिख रहा है constant pressure पर हो रहा है ge constant pressure तो work done का formula p v2-v1 simple p कितना है p0 यहाँ पर volume कितना है v0 minus अब यहाँ पर volume नहीं पता देखो यह दिया ही नहीं है गलबड़ कर दिया इस प्रोसेस का work done निकल सकता था constant pressure पर प्रोसेस हो रहा था work done सीधा p v2-v1 तिकत क्या यह volume नहीं दिया अब देखो अगर यह graph isothermal का है इसमें से एक isothermal एक adiabatic होगा purely अगर यह isothermal का है तो इस graph पे आप p1 v1 is equal to p2 v2 लगा सकते हो यानि f और g पे आप लेख सकते हो p1 v1 is equal to p2 v2 आईजो थर्मल प्रोसेस f पे p है 32 p0 और f पे v है v0 यहाँ पे p है p0 और v2 नहीं पता p0 p0 cancel v2 की value हो गई 32 v0 32 v0 into p0 32 v0 p0 यह 32 p0 v0 सही आईजो थर्मल तो यह हो गया 32 v0 तो यह बचेगा minus 31 v0 यानि अंसर होगा minus 31 p0 v0 अब minus plus की यह बात नहीं कर रहे हैं option यही match कर रहा है इस तरफ भी हमको कुछ दिया होगा लिखा होगा हमारे लिए इस तरफ हमको लिखके दिया था paper में जब सवाल आया था one two three four इस तरफ लिखके दिया था option में one two three four तो प्यारे बच्चों p से जो option match कर रहा है वो है four तो कहां लिख ले जाए यहां लिख लेते हैं p के लिए answer है four clear मिटार दे नेक्स प्रोसेस है जी से एच जी से एच जी से एच भी देखो constant pressure है pressure constant है यानि work done का formula हो जाएगा p v2 minus v1 p अब यहां पे volume नहीं पता यह तो पता है यानि h पे volume required है तो अगर आप ध्यान से process देखो f से h तो वो adiabatic है तो f से h में f से h में क्या हम लिख सकते है p1 v1 की पार gamma is equals to p2 v2 की पार gamma adiabatic process है fh monotomic है तो gamma हो जाएगा 1 plus 2 by f monotomic लिए f की value 3 तो gamma की value 5 by 3 अब p1 है मेरा 32 p0 v1 है v0 की पार gamma p2 है मेरा p0 यहां पे और v2 नहीं पता तो v2 की पार gamma p0, p0 cancel सही है तो यहां से v2 upon v0 की पार gamma is equals to 32 gamma है 5 by 3 तो यहां पे gamma की जगे 5 by 3 32 को लिख सकते हैं 2 की पार 5 दोनों तरफ पावर 1 by 5 1 by 5 कर दो तो यह 5 5 पाच लिए 1 by 3 है उदर बेज दोगे तो 2 की पार 3 बन जाएगा मैंने यहीं solve कर दिया समझ में आया gamma की जगे 5 by 3 रखना v2 upon v0 की पार 5 by 3 इसगल 30 को 2 की पार 5 उसके आद सब कल लोगे 2 की पार 3 को हमें 8 लिख सकते हैं यानि v2 is equals to 8 v0 तो यह volume है 8 v0 हो जाएगा 8 v0 minus 32 v0 32 minus 8 कितना आएगा 24 v0 negative आएगा यानि इसके लिए option match कर रहा 3 तो Q का answer है clear है logic समझ में आई यह सारी बहुत बढ़िया इसके बाद process है F-C-H F-C-H बच्चों F-C-H adiabatic process है adiabatic का बच्चों work done होगा temperature तो है नहीं अपने पास वनना यह लिखते nRT2 minus T1 upon 1 minus temperature given नहीं है nRT2 को लिख सकते हैं P2 V2 nRT1 को लिख सकते है P1 V1 nRT PV हो जाता है nRT की जगे PV थोड़ी से energy down क्योंकि समय काफी बीच चुका है हाँ और यहां काफी समय जा चुका है अब मैं काफी इथका हुआ महसूस कर रहा हूँ तो को ऐसी बात नहीं है energy पूरी रहनी चाहिए अपॉन वन माइनस गामा गामा भी आपने निकाला था पांच बटे तीन आया था तो वन माइनस पांच बटे तीन आट माइनस बटेस इस चौबिस P0 V0 अपॉन 3 माइनस 5 माइनस 2 और उपर गया एक 3 2 12 जा 24 12 3 जा 36 माइनस 36 P0 V0 तो 36 वाला अंसर है 2 तो यानि R का अंसर होगा 2 हम एक और option मिल गया R का अंसर है 2 clear चलिए last process अपना FCG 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 बच्चों process हो गया isothermal isothermal का work done आपको याद हो nRT log e V2 by V1 तो V2 भी पता है V1 भी पता है दिक्कत क्या है T नहीं पता दिक्कत क्या है T नहीं पता temperature given है क्या नहीं given है क्या किया जाए हमने बताया था आपको nRT की जगे आप क्या लिख सकते हो P1 V1 लिख सकते हो nRT की जगे आप P2 V2 लिख सकते हो जो मन करें तो मैं P1 V1 उठा लेता हूं यहां से तो P है 32 P0 V है V0 nRT log e V2 32 V0 upon V1 V0 V2 by V1 यह हो गया 2 की पार 5 पूरी तरह से फिनिश किया आपको भी यह समझ में आया होगा इसको खुब प्रैक्टिस करिये क्योंकि अब आने वाला है 2nd law of thermodynamics जहां पे मुझे आइजो थर्मल और एडियाबैटिक प्रोसेस का बहुत इस्तिमाल करना है तो पढ़ाई करते रहें All the very best अज़ाए अज़ाए